Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. Much awaited Ayush की डेट आने के बाद कि भाई आज से काउंसलिंग होगी, उसके बाद ये भी आ गया है शेड्यूल कि कब से कब तक Ayush की काउंसलिंग में क्या क्या स्टेप्स होंगे, वो पीडीएफ आपको हमारे Telegram ग्रुप पर मिल जाएगी, जिसका नोटिफिकेशन आपको वेबसाइट पर भी मिलेगा और Telegram ग्रुप का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन एंड पेमेंट उनतीस तारीख से दो तारीख तक आप कर सकते हैं। पेमेंट फैसिलिटी दो तारीख तक रहेगी। फर्स्ट राउंड की जो चॉइस फिलिंग है वो तीस जनवरी से लेकर दो फरवरी तक आप कर सकते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट बात है कि चॉइस फिलिंग और लॉकिंग भी बिल्कुल साथ साथ के टाइम पर ही है, जिसका कि आखिरी टाइम जो है चॉइस लॉकिंग का वो दो फरवरी रात बारह बजे तक होगा। तीन फरवरी को सीट प्रोसेस होंगी, पाँच को रिजल्ट आ जाएगा और सात तारीख तक आपको जाना है। यानी बिल्कुल एकदम साथ साथ M B B S B D S जैसा ही इन्होंने भी कर दिया है, वैसा ही एकदम टाइम शेड्यूल बना दिया है। अट्ठारह फरवरी से बाईस फरवरी तक नेक्स्ट वाली नोटिफिकेशन की बात करी जाएगी, जिसमें कि पेमेंट फैसिलिटी जो है वो छः पी एम तक अवेलेबल रहेगी। सेकेंड राउंड की अगर हम बात करते हैं तो सेकेंड राउंड में उन्नीस फरवरी को शुरू होगा और दोपहर तीन बजे तक ये चलेगा बाईस फरवरी के चॉइस लॉकिंग का प्रोसीजर, और वो रजिस्ट्रेशन वाली जो पूरी कहानी है वो बारह बजे तक आप कर सकते हैं। फिर सीट प्रोसेस तेईस को होगा, पच्चीस को डिक्लेयर होगा और छब्बीस तक आपको, छब्बीस से पाँच तारीख तक आपको कॉलेज ज्वाइन कर लेना है। कितने कितने दिन का गैप है, आठ दिन, एक दिन, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, वो भी बताया गया है। फिर मोपअप राउंड की अगर हम बात करते हैं तो ग्यारह मार्च से लेकर चौदह मार्च तीन बजे तक आप रजिस्टर करेंगे। पेमेंट फैसिलिटी होगी फोर्टीन मार्च छः बजे तक। उसके बाद चॉइस लॉकिंग जो है आपको चौदह मार्च तक कर देनी है, इसमें सेम टाइम है एकदम। पंद्रह मार्च को सीट प्रोसेस होगा, सोलह मार्च को रिजल्ट आ जाएगा, सत्रह से बाईस तक आपको ज्वाइन कर लेना है। ये नोटिफिकेशन भी आपके लिए जारी कर दी गई है। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। कोई चॉइस फिलिंग नहीं कराई जाएगी स्ट्रे वैकेंसी राउंड में। मॉपअप राउंड वाली फाइनल मानी जाएंगी और सॉफ्टवेयर से सारी चीज़ें अलॉट होंगी। और छब्बीस तारीख तक इसमें भी आपको कॉलेज ज्वाइन कर लेना है, थर्टी फर्स्ट मार्च, यानी बिल्कुल M B B S B D S की काउंसलिंग की तरह ही लास्ट डेट इसकी भी मार्च एंड ही रखी गई है, right. Conduction of stray round by the deemed universities वो पच्चीस मार्च से इकतीस मार्च तक करा जाएगा। ये Ayush काउंसलिंग का नोटिफिकेशन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ें, टाइमिंग का ध्यान रखें, डेट के साथ साथ ऐसा ना हो कि दो तारीख को आप छः बजे रजिस्टर करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि नहीं होगा क्योंकि टाइम तीन बजे तक का ही है। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us.